खबर आपको बता देते हैं, राजभवन के लिए मुख्यमंत्री की अगुवाई में विधायक रवाना हो गए हैं राजभवन के लिए और संभवतया एक तरह से विधानसभा सत्र की मांग की जा सकती है, जानकारी आ रही है। राजभवन के लिए विधायक बसों के जरिए रवाना हुए हैं। होटल फेयरमोंट में बाड़ेबंदी के तहत जो विधायक ठहरे हुए थे वो राजभवन के लिए रवाना हो गए हैं। इस वक्त की बड़ी खबर, मुख्यमंत्री की अगुवाई में बस के जरिए राजभवन के लिए रवाना हो गए हैं विधायक। राजस्थान में सियासी घमासान परवान पर चढ़ता नजर आ रहा है। आपसे कुछ देर पहले राज्यपाल की तरफ से यह बयान सामने आया था कि कोरोना के चलते सत्र को आहूत नहीं किया जा सकता, विधानसभा सत्र नहीं बुलाया जा सकता है। और ये तस्वीरें आ गई हैं। तस्वीरें देखिए, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की अगुवाई में तमाम विधायक जो हैं वो बस में बैठे हुए नजर आ रहे हैं। राजभवन के लिए बस रवाना हो चुकी है और संभवतया जो जानकारी मिल रही है उस अनुसार राजभवन में राज्यपाल से विधानसभा सत्र बुलाने की मांग करेंगे। होटल फेयरमाउंट के बाहर से हमारे संवाददाता योगेंद्र पंचोली जुड़ रहे हैं। आ, क्या गहमा गहमी योगेंद्र चल रही है होटल फेयरमाउंट के बाहर? बस रवाना हो चुकी है, अब क्या स्थिति है? तो विधायकों से भरी बस रवाना, आप तस्वीरों में देख सकते हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की अगुवाई में राजभवन के लिए बस रवाना हो चुकी है और संभवतया विधानसभा सत्र बुलाने की मांग की जाएगी और एक तरह से राज्यपाल के सामने शक्ति प्रदर्शन का भी मकसद नजर आ रहा है कि पूरा बहुमत हमारे पास है। और ये देखिए बस के जरिए रवाना हुए हैं विधायक। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी इस बस में बैठे हुए हैं और मुख्यमंत्री की अगुवाई में राजभवन के लिए बस, ये पूरे काफिले की तस्वीरें आप देख सकते हैं। सुरक्षा आगे बस के नजर आ रही है, सुरक्षा की गाड़ियां काफिले प्रोटोकॉल के तहत इस बस में तमाम विधायक जो बाड़ेबंदी के तहत होटल फेयरमोंट में रह रहे थे इस बस में सवार हैं और राजभवन के लिए निकल दिया है ये काफिला। अब बेहद दिलचस्प स्थिति, दिलचस्प मोड़ पर ये सियासी गहमा गहमी पहुंचती नजर आ रही है, क्योंकि अब राज्यपाल से मुलाकात करने के लिए विधायकों की बस रवाना हो गई है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी उसी बस में सवार हैं और राजस्थान सरकार की नैया को पार लगाने के लिए मुख्यमंत्री खवैया बनते नजर आ रहे हैं, क्योंकि आगे सबसे आगे बस में बैठे हैं।
तस्वीरें आप देख सकते हैं, ये काफिला जो है वो रवाना हो रहा है, काफिला जो है वो रवाना हो चुका है। राजभवन के लिए काफिला आगे बढ़ रहा है, विधायक इसमें तमाम बैठे हैं और सियासी घटनाक्रम आज सुबह से ही लगातार तेजी पकड़ रहा। जब से हाईकोर्ट का आदेश आया है उसके बाद से फिर मुख्यमंत्री मीडिया से रूबरू हुए, उन्होंने राज्यपाल से भी मुलाकात की। राज्यपाल ने सत्र आहूत करने से मना कर दिया, इनकार कर दिया और कोरोना के चलते उन्होंने कहा कि कोरोना के चलते सत्र जो है विधानसभा का वो आहूत नहीं किया जा सकता है। इसके बाद अब विधायक लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत राजभवन पहुंच रहे हैं। क्या कुछ वहां रहेगा उस पर हमारी पैनी नजर बनी रहेगी। तस्वीरें आप देख सकते हैं, एक्सक्लूसिव तस्वीरें हैं। बस रवाना हुई है, जब विधायकों से भरी हुई बस जो कि राजभवन के लिए जब रवाना हुई वो तस्वीरें आप देख सकते हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी इसी बस में बैठे नजर आए। होटल फेयरमोंट जिसमें बाड़ेबंदी के तहत कई दिनों से विधायक रह रहे हैं, होटल से राजभवन के लिए बस रवाना होती हुई नजर आई। इससे पहले राज्यपाल कलराज मिश्र ने यह बयान दिया कि क्योंकि कोरोना काल में हम जी रहे हैं, कोरोना इस वक्त महामारी का के रूप में फैलता नजर आ रहा है, इसलिए विधानसभा सत्र आहूत हम अभी नहीं कर सकते। इसके बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और राज्यपाल के बीच टकराव की स्थिति बनती नजर आई। मुख्यमंत्री ने कहा कि समझ से परे है कि राज्यपाल आखिर क्यों सत्र को आहूत होने नहीं दे रहे हैं। विधानसभा सत्र हम बुलाना चाहते हैं, लेकिन हमें विधानसभा सत्र बुलाने नहीं दिया जा रहा है। कहीं ना कहीं सांकेतिक तौर पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ये कहते हुए नजर आ रहे थे कि कहीं ना कहीं किसी दबाव में क्या आखिर राज्यपाल काम कर रहे हैं। जिस तरह से उन्होंने मुख्यमंत्री ने निशाना साधा है, केंद्र सरकार पर भी निशाना साधते नजर आए और साफ तौर पर सांकेतिक तौर पर कहें या साफ तौर पर निशाना साध रहे थे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत। ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं ये बस के अंदर की तस्वीरें हैं। विधायक तमाम इसमें बैठे हुए हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत सबसे आगे वाली सीट पर आप देख सकते हैं। मुख्यमंत्री की अगुवाई में ये तमाम विधायक राजभवन जा रहे हैं और संभवतया ये कहा जा सकता है कि विधायकों की परेड भी हो सकती है और विधानसभा सत्र बुलाने की मांग भी की जा सकती है। अब ये आगे देखने वाली बात होगी कि जब राजभवन ये काफिला पहुंचता है उसके बाद किस तरह की गहमा गहमी नजर आती है और किस तरह की खबर निकल कर आती है। फिलहाल जो जानकारी है उसके मुताबिक राजभवन के लिए काफिला रवाना हुआ है। इसमें सारे विधायक जो बाड़ेबंदी के तहत रह रहे थे होटल फेयरमोंट में, सारे विधायक मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की अगुवाई में बस में सवार होकर जा रहे हैं। हालांकि कठूमर विधायक आज उनकी तबीयत नासाज हो गई थी तो उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था। कठूमर विधायक बाबूलाल बैरवा को भर्ती कराया गया था। अगर कठूमर विधायक को छोड़ दें तो सारे विधायक इस बस में मौजूद हैं मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के साथ। जन टीवी की एक्सक्लूसिव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। ये बस के अंदर की तस्वीरें हैं। सारे विधायक इस बस में सवार होकर राजभवन की ओर ये काफिला बढ़ा है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की अगुवाई में विधायक राजभवन की ओर अग्रसर हैं।
राजभवन पहुंचने के बाद किस तरह का घटनाक्रम आगे बढ़ता है, इस पर हमारी नजर लगातार बनी रहेगी। एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप देख सकते हैं JAN TV पर, जब ये काफिला विधायकों से भरी बस का रवाना हुआ, बस के अंदर की तस्वीरें और काफिले की तस्वीरें हमने आपको दिखाई, किस तरह से होटल फेयरमोंट से ये काफिला रवाना हुआ है। आने वाले समय में अब से कुछ देर बाद जब राजभवन ये बस पहुंचेगी तब भी हमारी नजर लगातार इस खबर पर बनी रहेगी और सियासी घटनाक्रम पर लगातार हम पैनी नजर बनाकर रखे हुए हैं। दिलचस्प मोड़ पर अब यह सियासी घटनाक्रम आता नजर आ रहा है, क्योंकि अब राज्यपाल और मुख्यमंत्री के बीच कहीं ना कहीं टकराव की स्थिति बनती नजर आ रही है। और अब मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जब राजभवन के लिए विधायकों के साथ कूच कर रहे हैं, पहुंच रहे हैं, तो देखने वाली बात यह होगी कि क्या मुलाकात होती है, किस तरह की बात होती है, अब राज्यपाल के सामने क्या किस तरह की बात रखी जाती।